lauki ki sabzi तो बहुत खाई होंगी आपने, पर क्या कभी Lauki ka bharta खाया है? बहुत ही टेस्टी बनता है। तो आज आपके साथ मैं शेयर कर रही हूँ अपनी ये बहुत ही टेस्टी सी रेसिपी Lauki ka bharta. बहुत ही आसानी से बन जाता है, बहुत टेस्टी लगता है खाने में और कुछ डिफरेंट हो जाता है। बच्चे क्या बड़े क्या सबको ही बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगेगा और पता भी नहीं चलेगा कि वो लौकी खा रहे हैं। तो यहाँ पे देखिए एक लौकी ले ली है मैंने, कच्ची है, अंदर बीज बहुत ज़्यादा मोटे वाले नहीं हैं। आप भी ट्राई करें कि जब भी Lauki ka bharta बना रहे हो तो जो कच्ची वाली लौकी आती है ना, बिना टाइट वाले बीजों वाली, वो लें। अब हम क्या करेंगे, थोड़ा सा तेल लेंगे और लौकी के ऊपर हमें इसे लगा देना है। तो पहले अच्छे से वॉश कर लें लौकी को और उसको पोंछ लें और उसके बाद उस पर तेल लगा दें और पूरा जो लौकी है उसको हम तेल में कवर कर लेंगे। उसके बाद इसको हमें भूनना है। जैसे हम बैंगन का भरता बनाने बनाते हैं ना, वैसे ही भूनना है। बैंगन में हम थोड़े थोड़े स्लिट लगा के उसमें जो हरी मिर्च है, लहसुन है, वो उसमें दबा देते हैं, बट इसमें हम ऐसा नहीं करने वाले हैं। जिस अभी हमें जो लौकी है उसको हम भूनने वाले हैं। आप चाहो तो वो प्रोसेस भी कर सकते हो, लेकिन मैं थोड़ा सा डिफरेंट तरीके से इसको बना रही हूँ तो इसलिए मैं वो नहीं कर रही हूँ। बाकी आप अपने अकॉर्डिंग थोड़ा सा इसमें चेंज ला सकते हो। और पूरी लौकी को बस हम इस तरीके से अलट पलट करते हुए और थोड़ा सा इधर उधर करते हुए <laughs> पूरा भून लेंगे। देखो वो एंड तक हमें इसे भूनना है क्योंकि हमें पूरी लौकी को भूनना है ऑफ कोर्स। तो ये देखिए लौकी जो है वो कुछ इस तरीके से हो गई है हमारी। अभी हम इसको थोड़ा सा ठंडा होने देंगे। ठंडा करके उसके बाद हम इसका छिलका निकालेंगे। तो लौकी जो है वो पूरी तरीके से ठंडी हो चुकी है। अभी देखिए स्किन निकलने में थोड़ा सा दिक्कत आ रही है क्योंकि लौकी की स्किन बैंगन के मुकाबले थोड़ी टाइट होती है। तो अभी हम क्या करेंगे, इसमें डालेंगे ठंडा पानी और पानी डालने के बाद ना लौकी की जो स्किन है वो बहुत ही आराम से आसानी से ये निकल जाएगी। अब आप देख सकते हो ये बहुत ही आराम से निकल रही है और इसी तरीके से इसकी जो ये स्किन है काली वाली वो हमें निकाल देनी है, वो नहीं रखनी है हमें। तो पूरी स्किन जो है वो इसी तरीके से निकाल देंगे। और इसी तरीके से आप तुरई का भरता भी बना सकते हो। कोई भी ऐसी रेसिपीज़ होती है ना जो थोड़ी सी डिफरेंट आप उनको बनाना चाहो तो आप वो ऐसे कर सकते हो। तो ये लौकी हमारी जो है वो पूरी छिल गई है। अभी हम इसका जो ये किनारा है वो काट देंगे और लौकी के हमें टुकड़े कर लेने हैं। तो कैसा भी आप रफली इसको चॉप कर लो। आप चाहो तो इसको ना मैशर से मैश कर सकते हो। अगर थोड़ी सी टाइट आपको लग रही है तो आप इसको मिक्सी में पीस सकते हो। तो यहाँ पे मैं इसको मिक्सी में पीस रही हूँ और आप देख सकते हो बीज बिल्कुल भी मोटे वाले नहीं हैं मेरी लौकी के, बहुत ही कच्ची वाले लौकी मैंने ली थी।
तो आसानी से ये ना भुन भी जाती है और खाने में भी अच्छी लगती है। अगर आपके पास लौकी ऐसी है जिसके बीज थोड़े से टाइट है ना, तो आप इस तरह इस, जब इस टाइम पे आप काटेंगे इसको तो वो बीज आप हटा सकते हो। तो अभी देखिए लौकी जो है वो मैंने काट ली और अब इसको मैं थोड़ा सा ग्राइंड कर लूँगी मोटा मोटा ही। तो बस ग्राइंडर जार में हम डाल लेंगे और इसको मोटा मोटा सा ही हमें दरदरा सा मतलब पीसना, पीस लेना है। और ये देखिए जो हमारा लौकी है वो हो गया है दरदरा, ऐसा ही हमें करना है इसको। तो चलिए लौकी तो बिल्कुल तैयार है, अब आगे की प्रोसेस करते हैं। तो एक कढ़ाई में लेते हैं सरसों का तेल। सरसों के तेल में ना ऐसी रेसिपीज़ बहुत ज़्यादा अच्छी लगती हैं, तो सरसों का तेल ही यूज़ करें जितना हो सके उतना। और अभी हम इसमें डाल देंगे ज़ीरा। ज़ीरा डालने के बाद देखिए मैंने दो हरी मिर्च काट ली हैं बारीक बारीक, अदरक कस लिया है, लहसुन काट लिया है और तीन प्याज मैंने बारीक बारीक काट लिए हैं। तो इन सबको हम तेल में डाल देंगे और हमें भूनना है। सब कुछ ना ऐसे मैंने चॉप करके ही लिया है, सिर्फ जो हमारा अदरक है उसको मैंने कस लिया है। तो इसका मैंने कोई भी पेस्ट नहीं बनाया है, सब कुछ मोटा-मोटा ही रखा है। तो क्या होगा ना, जब आप भरता खाओगे ना तो चंक्स जब मुंह में आते हैं ना तो बहुत टेस्टी लगते हैं। तो इसलिए उस अकॉर्डिंग ही मैंने सारी चीज़ें रखी हैं। अभी जो प्याज है उसको हम अच्छे से भून लेंगे जब तक ये ब्राउन नहीं हो जाता। और आप देख सकते हैं अच्छे से ब्राउन हो गया है। तब हम इसमें डालेंगे कटे हुए टमाटर। तो यहाँ पे दो टमाटर लिए मैंने, उनको बारीक बारीक काट लिया है और इसको भी हमें अच्छे से भून लेना है। तो नॉर्मली जैसे हम बैंगन का भरता बनाते हैं, प्रोसेस लगभग वैसी ही है। और कुछ अगर आप जैसे कुछ लोग भरते में मटर डालते हैं, कुछ लोग आलू भी डालते हैं, तो वो भी आप करना चाहो तो वो अपने अकॉर्डिंग आप कर सकते हो। अभी देखिए टमाटर जो हैं वो भुन गए, तो अभी हम इसमें डाल रहे हैं मसाला। तो मसाले में है धनिया पाउडर, लाल मिर्च का पाउडर, हल्दी पाउडर, नमक, साथ ही थोड़ा सा मैंने डाला है इसमें गरम मसाला और आमचूर पाउडर। और ये सारी चीज़ें हम इसमें मिक्स कर देंगे और इनको अच्छे से भून लेंगे। तो हमारा जो भरते का मसाला है वो अच्छे से भुन जाना चाहिए। आप देख सकते हो कैसा ये हो गया है, अभी बहुत ही टेस्टी सा लग रहा है। ऐसा ही हमें कर लेना है। और उसके बाद हम इसमें डाल देंगे ये जो बैंगन, आई मीन <laughs> जो लौकी हमने पीसी थी वो। यूजुअली हम बैंगन का भरता खाते हैं तो हमेशा मुंह पे बैंगन का ही भरता रहता है, इसलिए <laughs> बार बार बैंगन शब्द निकलता है। लेकिन ये Lauki ka bharta है, बहुत ही टेस्टी सा, बहुत ही हेल्दी सा, ज़रूर इसको ट्राई करना, बहुत ज़्यादा टेस्टी लगने वाला है। तो बस इसको मिक्स करने के बाद जो जार था उसमें थोड़ा सा पानी मैंने डाला, उसको अच्छे से वॉश किया और वो पानी भी मैंने भरते में डाल दिया। और इसको तकरीबन सात से आठ मिनट मैंने मसाले के साथ कुक किया है, जो लौकी है हमारी, उसको मैंने सात से आठ मिनट मसाले के साथ ही कुक किया, जिससे क्या होगा ना, जो फ्लेवर्स हैं ना वो लौकी में अच्छे से घुस जाएँगे और जो लौकी है ना वो लौकी नहीं लगेगी आपको। बहुत ही टेस्टी सा एक फ्लेवरफुल डिश आपको लगने वाला है ये, आपको बिल्कुल भी रियलाइज़ नहीं होगा आप लौकी खा रहे हो। तो ज़रूर इस रेसिपी को ट्राई करना और मुझे बताना आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी। तो ये देखिए फ़िलहाल ये फल बनकर बिल्कुल तैयार है। अगर आपके पास हरा धनिया है तो आप वो ऐड कर देना, मेरे पास इस टाइम पे था नहीं इसलिए मैंने वो ऐड नहीं किया। बाकी मेरी रेसिपी जो है वो बहुत ही टेस्टी, बहुत ही कमाल बनी है और इसको आप ट्राई कर सकते हो किसी भी रोटी, पराठे, अचार एंड राइस ये सब लेकर, और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगने वाली है। तो ज़रूर इसको ट्राई करना और मुझे फॉलो करना। Thank you.